सात सितंबर से शुरू हुआ श्री गणेश उत्सव सत्रह सितंबर तक चलने वाला है। श्री गणेश भगवान का जन्मोत्सव सत्रह सितंबर अनंत चतुर्दशी तक मनाया जाएगा। इसके बाद अनंत चतुर्दशी को उनका विसर्जन किया जाता है। आप अपने परेशानियों को दूर करने के लिए, विशेष तौर से बच्चों के विवाह की समस्या को दूर करने के लिए पंचदेवों को याद करते हैं और पंचदेवों के आशीर्वाद पाने का इससे अच्छा मौका नहीं हो सकता। गणपति भगवान की पूजा आराधना से सभी देवों का आपको आशीर्वाद मिलता है। बच्चों के विवाह को लेकर आप किसी भी दिन अनंत चतुर्दशी तक, जो आज मैं एक काम बताने जा रही हूँ, कुछ खास चीज़ें खास तरह से अर्पित करने के लिए वो ज़रूर करिएगा, चाहे आप अपने घर में ही करें। अगर आपने गणेश जी की स्थापना की है तो बिल्कुल घर में करना चाहिए, और अगर आपने घर में स्थापना नहीं की है तो भी आप अपने घर के मंदिर में गणपति भगवान के सामने जो चित्र है, मूर्ति है, उपाय ज़रूर करें। तुरंत बच्चों का विवाह योग बनेगा। कुछ सामग्री बता रही हूँ, जैसा कि अभी आपने सामने देख लिया कि पान का पत्ता आपको दिखाई दे रहा है। तो कुछ चीज़ें हैं ऐसी जो आप साधारण तौर पर हमेशा अर्पित करते हैं, लेकिन ख़ास मौके पर ख़ास तरह से जब अर्पित करते हैं तो उनका रिजल्ट आपको सौ प्रतिशत मिलता है, जो अगर आप तरीके से अर्पित करते हैं भगवान को। कैसे अर्पित करेंगे बता रही हूँ आपको, लेकिन उससे पहले नमस्कार, आप सबका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ वीना शर्मा। अगर आप वीडियो पसंद करते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हों तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपका सब्सक्राइब हमारा हिम्मत और हौसला है, और आपका शेयर जब दूसरों के लिए कुछ अच्छा करने लगता है तो फिर आपका भी अच्छा होने लगता है। क्या करेंगे बच्चों के विवाह को लेकर? माता पिता करें चाहे बच्चे खुद करें। एक पान का पत्ता जैसे कि आपने शुरू में देख लिया, किसी भी दिन सत्रह सितंबर तक अगर आपको ये वीडियो पहले मिल जाता है तो आप पहले उपाय कर लें, और अगर आपको सत्रह सितंबर तक मिलता है तो आप सत्रह सितंबर को ही मंगलवार के दिन इस उपाय को पूरी तरह से कर लीजिएगा। एक पान का पत्ता और इसके साथ ही थोड़ी सी सौंफ, एक चम्मच भर सौंफ और दो इलायची, सिर्फ और सिर्फ दो इलायची हमको चाहिए। कैसे कैसे अर्पित करना है ये सामग्री वो मैं आपको बताऊंगी। ऐसे ही सीधा ही हम उनके आगे रख दें वैसे नहीं, आपको एक तरीके से अर्पित करना होगा जिसके लिए आपको तुरंत इसके रिजल्ट मिलेंगे। आपको मनोकामना पूर्ति के लिए ईश्वर का आशीर्वाद मिलेगा, गणपति भगवान का विशेष तौर से। और इसके साथ ही गणपति भगवान के साथ माँ गौरा, उनका आशीर्वाद देवी के रूप में, जिसे आप दुर्गा माता का रूप जानते हैं, भोलेनाथ जो इस सृष्टि के पूरे के मालिक हैं, जो आपके शीघ्र विवाह योग बनाते हैं, आपको शीघ्र विवाह का आशीर्वाद देते हैं, अच्छा जीवन साथी मिलने का आशीर्वाद देते हैं, योग्य जीवन साथी आपको तुरंत मिलता है, आपके विवाह योग जाग जाते हैं, आपका भाग्य ही बदल जाता है। तो आपको सभी देवों का आशीर्वाद एक साथ मिलेगा। जैसा कि मैंने बताया, आपको एक चम्मच सौंफ भी चाहिए और इसके साथ ही चाहिए आपको लड्डू। अब बात यहाँ आती है कि अगर अनंत चतुर्दशी का दिन होगा, लास्ट वाला दिन, तो तो आपको ज़्यादा लड्डू लाने चाहिए। आ, हमें पांच लड्डू की ज़रूरत है यहाँ उपाय के लिए, आप ज़्यादा भी ला सकते हैं। ज़्यादा लेके आएँ तो उसमें से पांच अलग से निकाल लीजिए। और अगर मान लीजिए अनंत चतुर्दशी से पहले आप इस उपाय को करने जा रहे हैं तो चाहे आप पांच लड्डू ही बाज़ार से ले आएँ, लेकिन लड्डू लाना बहुत ज़रूरी है। करना क्या होगा आपको कि नहा धो के एक लाल कपड़ा ज़रूर पहने अगर बेटे के विवाह के लिए उपाय कर रहे हैं। लाल कपड़ा या एक लाल रुमाल ही अपने कंधे पर रख लीजिए, अपने पास रख लीजिए। और बेटी के लिए अगर उपाय हो रहा है या बेटियां खुद कर रही हैं तो फिर एक पीला कपड़ा अपने पास ज़रूर रख लें, चाहे रुमाल ही रखें। माता पिता कर रहे हो तो चाहे एक रुमाल सा ही ले लें, कोई पीला कपड़ा पहन लें चाहे। ये करने के बाद आपको गणपति भगवान के आगे एक घी का दीपक प्रज्वलित करें और ये सामग्री लेके बैठें। सबसे पहले आपको धूप दीप के बाद गणपति भगवान के सामने बैठकर ये जो पान का पत्ता है, इस पान के पत्ते पर जो एक चम्मच सौंफ है, ये डाल के आपको अपने हाथों में पान का पत्ता लेके, हाथों में ना लें तो कोई प्लेट ले लें, उस प्लेट में रख के आप गणपति भगवान के आगे विनती प्रार्थना करें शीघ्र विवाह की। बच्चे हों तो अपने खुद के लिए, माता पिता हों तो बच्चों के नाम से शीघ्र विवाह की मनोकामना पूर्ति की प्रार्थना करें। और ये जो पान का पत्ता है, इसे आपको गणपति भगवान के आगे अर्पित करना है। श्री गणेशाय नमः, श्री गणेशाय नमः, श्री गणेशाय नमः, ओम गं गणपतये नमः, ओम गं गणपतये नमः। दोनों ही मंत्र बहुत आसान है। कोई बिना संख्या के किसी संख्या की तरफ आपको ध्यान नहीं देना, उनके आगे अर्पित करें। उसके बाद से ये जो लड्डू हैं आपके पास, इसमें से पांच लड्डू लेके आपको गणपति भगवान के आगे दो इलायची जो हरी आपके पास होंगी, इनको लड्डू के ऊपर रख के अर्पित करना है आपको। साइड में अर्पित नहीं करना, लड्डू के ऊपर रख दीजिए। और दो लौंग, दो इलायची के साथ इलायची आप रखेंगे, दो लौंग गड़ा दीजिए लड्डू पर, एक लड्डू पर, और दो इलायची रख के गणपति भगवान के आगे प्रसाद जरूर अर्पित करें, इलायची और लौंग वाला। आप जानते हैं इलायची और लौंग दोनों ही ज्योतिषीय बहुत ज़्यादा महत्व रखते हैं। और इसके साथ ही एक नारियल, अगर अनंत चतुर्दशी का दिन हो तो फिर नारियल तो भूलना ही मत अर्पित करना। मंगलवार का दिन होगा बालाजी महाराज का, हनुमान जी का, और गणपति भगवान के आगे मंगलवार के दिन, अनंत चतुर्दशी के दिन ये एक नारियल ज़रूर अर्पित करना। अच्छा, ये भी मैं आपको कह देती हूँ कि आगे पीछे अगर आप उपाय कर रहे हो तो उस दिन चाहे नारियल ना अर्पित करें आप, लेकिन जब अनंत चतुर्दशी आए तो उस दिन एक नारियल ज़रूर अर्पित करना। अर्पित करते हुए आप उस दिन फिर अपनी राशि की जो आपके सामने मंत्र आ रहे हैं, इसमें से आपकी राशि का मंत्र 21 बार या इक्यावन बार जरूर जप करें। नारियल को हाथ में लेके और गणपति भगवान को अर्पित कर दीजिए। और फिर बाद में इस नारियल को उठा के आप लाल कपड़े में लपेट के और गणपति भगवान के सामने ही स्थापित कर दीजिएगा पूजा घर में, और रोज़ाना भगवान के आगे विनती प्रार्थना करिएगा। और जब विवाह शादियां हो जाए तो इस नारियल को पानी में प्रवाहित कर दीजिए। रही बात लड्डू की, घर के सभी सदस्यों को वितरण करें प्रसाद के रूप में। और जो लौंग है दो लड्डू के ऊपर लगे और इलायची है, इसे आपको संभाल के रखना है। जब भी शादी विवाह की बात करेंगे तो मुंह में लेकर बात करेंगे। और पान का पत्ता पानी में प्रवाहित करें और उसके ऊपर वाली सौंफ को संभाल कर रखें। उसे भी अगर रिश्ते वाले आएँ तो उनके खाने पीने की चीज़ों में इस्तेमाल करेंगे। और अगर आप खुद जाएं बात करने के लिए, रिश्ते के लिए, तो फिर इस सौंफ को मुंह में रख के लेके जाएं। आप देखेंगे ग्यारह दिन के अंदर अंदर चमत्कार होगा। माता पिता या बच्चे इन चीज़ों को जैसे ही ग्रहण करेंगे प्रसाद रूपेण, उनमें इतना आकर्षण बढ़ेगा कि जो रिश्ता की बात चलेगी वो तुरंत पक्की होगी। ग्यारह दिन के अंदर अंदर आपको इस चीज़ का रिजल्ट दिखेगा। बच्चों का शीघ्र विवाह योग बनेगा। ज़रूर करें। कमेंट में श्री गणेशाय नमः जरूर लिखना, आशीर्वाद मिलेगा। Thanks for watching.